नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम nagraj 505 के ऊपर, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा प्रचलित, काफ़ी लंबे समय से जो है मार्केट में अवेलेबल है, जिसके अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिलते हैं एकदम से, और काफ़ी जो है सस्ता भी रहता है और इंसेक्टिसाइड्स के मुकाबले, जिसमें कि आपको मिलता है दोस्तों Chlorpyriphos 50% और दूसरा साथ में मिलता है Cypermethrin 5% इसी फॉर्म में, जो कि contact insecticide होने के साथ साथ जो है systemic insecticide का भी काम करता है, यानी कि एकदम से जो है रिएक्ट करता है किट मारने के ऊपर और लंबे समय तक जो है उनको कंट्रोल में रखता है। और इसकी पैकिंग भी काफ़ी ज़्यादा जो है टाइट रहती है। इसमें जो है दो लेयर्स दी जाती है, एक तो ऊपर से सिल्वर कोटिंग में थोड़ी सी जो है आती है एल्यूमिनियम टाइप में, और दूसरी उसके नीचे आती है इसमें प्लास्टिक की, जिसमें रबड़ साइड में लगा होता है। काफ़ी मशक्क़त के बाद इसको खोलना पड़ता है, काफ़ी ज़ोर लग गया। अब इसके लिए जो है प्लास लेके आना पड़ेगा, जिस उसी से ये खुलेगा काफ़ी ज़्यादा, ताकि ये जो है बच्चों की पहुंच से भी दूर रहे या कोई अनहोनी होने से भी दूर रहे। तो इस तरीके से इसको खोला जाता है। आप इसको जो है बहुत ज़ोर लगाएंगे तब भी ये नहीं खुलता है। तो आगे बात कर लेते हैं दोस्तों इसके प्राइस के ऊपर। तो प्राइस लगभग जो है आपको 1 लीटर की पैकिंग जो है वो लगभग जो है 800-900 रुपये में पर लीटर मिल जाता है, जो कि और इंसेक्टिसाइड्स के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा सस्ता है। और डोज रेट जो बताया जाता है वो 15 ml के आसपास बताया जाता है, पर अगर आप इसको 25 से 30 ml डालते हो तो आपको और भी ज़्यादा बेटर रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। और इसको ज़्यादातर रिकमेंड किया जाता है कपास की फसल में, कॉटन में, पर आप इसको सभी प्रकार की फसलों में इस्तेमाल कर सकते हो, जिससे कि आपको बहुत सारे बेटर रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। बहुत सारे दोस्त जो है थ्रिप्स से भी परेशान रहते हैं, थ्रिप्स को कंट्रोल करने में काफ़ी ज़्यादा मशक्क़त सामने आती है, क्योंकि उसका लाइफ साइकिल कुछ इस तरीके का है कि उसको जो है लंबे समय तक जो है इंसेक्टिसाइड से ट्रीटमेंट करना पड़ता है, पर ये उस चीज़ को कंट्रोल करने में काफ़ी ज़्यादा सक्षम है। ये आपका उसी के साथ साथ जो है एफिड्स को भी कंट्रोल करता है। आपके बहुत सारी प्रकार की सुंडियाँ रहती हैं, जैसे अमेरिकन सुंडी, लाल सुंडी, तंबाकू सुंडी, उनको भी कंट्रोल करने में बहुत ही कारगर है। उसके साथ साथ आपका जो fal chedak, tana chedak, उन चीज़ों को भी कंट्रोल करने में बहुत ही अच्छे तरीके से जो है ये अपना रोल निभाता है। बस दोस्तों ध्यान रखने, अवॉइड करने की बात यह है कि जब आपकी फसल में फ्लावरिंग स्टेज हो और टेम्परेचर थोड़ा राइज हो, हाई हो, उस दौरान ये ध्यान रखें कि इसको थोड़ा अवॉइड करें या इसका जो डोज रेट रहता है उसको 20 ml के आसपास आप 15 से 16 लीटर की टंकी में डाल के छिड़काव करें इसका, या उसमें थोड़ा सा कैल्शियम डाल लें या थोड़ा सा उसमें जो है बायोविटा या सागरिका डाल दें, तो थोड़ा जो है उसमें ये जो है आपका फ्लावर ड्रॉप की आपको समस्या बिल्कुल भी नहीं आएगी। अगर आप हाई टेम्परेचर पे इसका जो है छिड़काव करते हो तो आपको फ्लावर ड्रॉप की समस्या सामने आ सकती है।
और इसी के साथ साथ दोस्तों ध्यान ये भी रखें कि जब आपकी फसल हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो जाती है तो उस दौरान जो है जब आप हार्वेस्ट करते हैं, तोड़ान करते हैं अपनी फसल का किसी का भी, तो उस दौरान जो है आप ये ध्यान रखें कि लगभग 5 दिन पहले तक इसकी स्प्रे ना की गई हो, क्योंकि इसमें इसका जो असर रहता है थोड़ा सब्जियों में आ जाता है, फ्रूट में भी आ जाता है। तो उस चीज़ को अवॉइड करें ताकि दूसरों का भी नुकसान ना हो और आपका भी नुकसान ना हो इसी के साथ साथ। और इसका इस्तेमाल आप दोस्तों सभी प्रकार की फसलों में कर सकते हो, टमाटर, भिंडी, लौकी, मटर, धान, गेहूं इत्यादि फसलों में, और इसका रिज़ल्ट भी लंबे समय तक आपको देखने को मिलता रहता है। तो इसी के साथ दोस्तों अपना अमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर कोई सवाल या सुझाव रहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।